Hey guys, मैं हूँ Saurab and today we have a smart watch of brand Noise Fit और इस brand का जो model है वो है Color Fit का Pro 2 और यह basically एक smart watch है यह कोई normal सा smart band नहीं है और इसमें आपको IPS का touchscreen भी मिल जाता है और उसी के साथ साथ इसके बाटरी का 10 days का standby है तो आप इसे 10 days तक non-stop यूज़ कर सकते हैं ऐसा company का कहना है और भी मैं आपको बताता हूँ कि इसका आपको एक dedicated app भी मिल जाता है Play Store या App Store पे जिसे आप Play Store या App Store पे चाके इंस्टॉल कर सकते हैं और उस app का नाम है तो जब आप उस app को इंस्टॉल करेंगे तो आपके अंदर बहुत सारे features आपको देखने को मिल जाते हैं जैसे first of all आपको उस app में अपने जो स्मार्ट वोच को है वह आपको सिंक अप करना पड़ेगा उसके बाद आप अपने स्मार्ट वोच में जैसे आप एक साइब कर नहीं कर सकते हैं स्लीप MARKinky जनुक्ट करते हैं तो अपने स्विक अब हीसे अब दसक्राइब करना इस सब्क्राइब मोस्टॉलर्यक तो आपके अशनलों करते हैं तो आपके अचरे iisim Ihr अच्वावक्स मेन गाें हैं है हमारा box और कुछ इस तरीके से इसकी packaging हमें दी गई है पीछे इसके कुछ features देखने को मिल जाते हैं जैसे इसमें आपको IPS का touchscreen provide किया गया है इसमें multi sports mode है multi sports mode मतलब की इसमें आप अपना कितना steps चले वो track कर सकते हैं running भी track कर सकते हैं swimming भी track कर सकते हैं और उसी के साथ साथ हमें यह waterproof का भी feature देखने को मिल जाता है जैसे कि यहां पर लिखा है IP68 waterproof और यहां पर specially females के लिए female health tracking भी बनाया गया है और यहां पर डाइरेक्ली अपने स्मार्ट वॉच पर आपके notifications भी पा सकते हो जैसे कि यहां पर लिखा हुआ है smart notifications जैसे WhatsApp, Facebook, Messenger जैसे apps के अगर आपको notifications आएंगे तो वो आप डाइरेक्ली अपने watch से access कर सकते हैं यहां पर लिखा हुआ है कि आपको 45 days का standby मिल जाता है तो यह ही है हमारा box इसके अंदर जाके अंबॉक्स करते हैं ओके सो देख सकते हैं गाइज यहां पर हमारे पास हमें एक registration card मिल जाता है और यह basically warranty के लिए है कि अगर company के तरफ से आपको कोई defect मिलता है तो you can use this warranty card उसी के साथ साथ हमें कुछ stickers यहां पर की तरफ देखने को मिल जाते हैं यह box के साथ ही आये थे यह हैं वो stickers फिला लेने साइड रखते हैं यह है हमारा box का main content यहां पर देख सकते हैं गाइज हमारे पास हमारा fitness smart watch है जल्दी से निकालते हैं और box के नीचे हमें यह magnetic charger भी मिल जाते हैं और मैं आपको दिखाऊंगा कि कि इस magnetic charger को कैसे यूज किया जाता है गाइज हमें इसे निकाल देते हैं देखने में और यहां पर आपको silicon के straps देखने को मिल जाते हैं बहुत ही soft है और skin friendly भी है इसके उपर से हम निकाल देते हैं स्टिकर और एक देख सकते हैं यहां पर हमें IPS IPS 68 waterproof का एक screen भी मिल जाता है और screen is really shining तो आपको अगर इसे guys on करना है तो यहां पर आपको एक button देखने को मिल जाता है आपको इसे long press करना पड़ेगा और जब आप इसे खरीदेंगे तो तभी आपको आप जब on करने की कोशिश करेंगे तभी शायद यह on नहीं हो पाएगा क्यूंकि इसे charge की भी requirement होती है तो लेट्स ट्राइए देख सकते हैं guys आपको one to two seconds तक प्रेस करना पड़ेगा इस button को और यह turn on हो जाएगा यहां पर जैसा कि हम देख सकते हैं हमारा home page हमें देखने को मिलता है जिसमें time सब देखने को मिलता है time date day और निचे की तरफ अगर हम जाएंगे तो आप ऐसे बस slide कर सकते हैं और आपको बहुत सारे features देखने को मिल जाएंगे तो नीचे अगर हम जाएंगे तो यहां पर आपको steps count करने का एक option मिल जाते हैं आपको बस इसे on कर देना है और you are ready to go और देख सकते हैं यह अगर आप कोई marathon पर जाना जाते हैं तो कितना distance आपने travel किया है वो इस में देखने को मिलता है थर्ड option यहां पर है calories का आप calories भी अपनी count कर सकते हैं और थर्ड यहां पर देख सकते हैं वन वीक में आपने total कितना किया है वो भी आपको यहां पर देखने को मिलता है तो screen भी बहुत अच्छी है और आगे देखते हैं आगे कुछ नहीं है guys तो इतना ही है इसके features और यहा पर अगर आप उपर की तरफ slide करेंगे तो आपको message देखने का भी एक option मिल जाता है और यह option को आप तभी access कर पाएंगे जब आप अपने smart watch को अपने smartphone से pair करेंगे using the noise fit app और वो procedure भी मैं आपको दिखाऊंगा बाद में तो पहले इसके features को समझ लेते हैं और अगर आप home page प change the wallpaper as well देख सकते हैं guys यहाँ पर आपको multiple options मिल जाते हैं wallpapers के तो मैं यह वाला set करना जाओंगा तो हमने जैसे कि यह सब देखा था तो जब आप right slide करते हैं तभी यहाँ पर आपको sports mode heart rate breathe और alarm का option देखने को मिल जाता है पहले हम first feature को discuss करेंगे जो है sports mode अगर आप इसमें जाएंगे तो इसमें आपको run, walk, bike और hike, climbing और treadmill का भी option देखने को मिल जाता है साथी साथ इसमें अगर आप gym जाते हैं तो यह भी आपके लिए बहुत अच्छा option है अरे यह तो start हो गया तो guys अगर आप gym जाते हैं तो इसके लिए भी आपको एक dedicated option मिल जाएगा जो है spinning का यह जो option है इसमें आप अगर spinning machine में जाते हैं और आप अगर जितना भी spins करते हैं उसमें वो आपको यहाँ पर track करने में help करेगा यहाँ पर एक yoga का भी option है while doing yoga also you can wear this strap और अगर आपको यह जो strap है इसको अगर detach करना है तो यहाँ पर आपको एक spring mechanism देखने को मिल जाता है आप बस इसे एक side press कीजे और यह अपने आप detach हो जाएगा फिलाल हम इसे detach नहीं करेंगे और बाकी के features देख लेते हैं नीचे अगर हम जाएगे तो यहाँ पर music stop watch settings और sports record का option मिल जाएगा जो sports record है इसमें आप देखोगे कि कितना आपने monthly या weekly walk किया है उसका आपको यहाँ पर data देखने को मिल जाएगा और अभी हम उपर की तरफ जाते हैं तो अभी मैं आपको इस smart watch को कैसे pair up करना है वो मैं आपको दिखाऊंगा तो जल्दी से चलते हैं और उस app को install करते हैं गाइस देख सकते हैं यह हमारा और एक फोन और इसमें आपको basically play store में जाना है और उसमें सर्च करना है noise fit आप तो आपको यहाँ पर noise fit का एक आप मिल जाएगा आपको उसे install कर देना है और open करना है इसे हम agree कर देंगे और आपको यहाँ पर pair device करना है और यहाँ पर आपको ब्लूटूथ का option भी अलाओ करना है यह थोड़ा सा time लेगा pair up होने को पर pair up हो जाएगा तो guys जैसा कि आप देख सकते हैं जैसे ही आप scan के option पर click करेंगे तो यहाँ पर आपका device जो है जो कि हमारा device है color fit का pro do यहाँ पर scan कर लेगा बस आपको location का जो permission है वो आपको allow करना पड़ेगा और अभी आप इसे click करके pair कर सकते हैं यह already pair हो चुका है पर आपको इसको access करने के लिए account भी बनाना पड़ेगा तो जल्दी जल्दी इसे बना के मैं आपको दिखाता हूं तो बात करें इसके app की तो जब आप इसे pair up कर लेंगे तो आपका आपका जो interface होगा वो कुछ इस तरीके से देखेगा यहां पर आप दिन का step count कर सकते हैं sleep hours distance heart rate सब कुछ यहां पर दिया गया है तो आप easily track कर सकते हैं यहां से और आपको अगर अपने smart watch में notifications चाहिए तो आप यहां पर click कर सकते हैं और notifications and alerts को enable कर सकते हैं और यहां पर जो जो आपसे आपको चाहिए आप वो आपको select कर सकते हैं easily और बात करूं कि इसमें और क्या-क्या extra add-ons हैं तो यहां पर बहुत सारे आपको watch faces आपको access करने को मिल जाते हैं जैसा कि यहां पर देख सकते हैं बहुत सारे watch faces हैं so it's really worth it or you know what's cool about it you can change the watch faces like you can customize it so मैंने यहां पर custom wallpaper लगाया है जैसे मैं gallery में जाऊंगा gallery और यहां पर अगर मैं यह वाला watch face चूज़ करता हूं तो आप इसे customize करके लगा सकते हैं और यह जो watch face है यह आपके smart fitness smart watch को easily transfer हो जाएगा तो transfer होने तक का wait करते हैं देख सकते हैं guys अभी हमारा watch face यह है मैं आपको तो guys देख सकते हैं हमारा watch face जो है वो transfer हो चुका है अभी जैसे ही आप अपने smart watch का button को click करेंगे तो guys boom देख सकते हैं वो watch face आ चुका है तो मैं आपको इसका brightness थोड़ा dim करके दिखाता हूं तभी आपको दिखेगा अच्छे से guys यहां पर settings में जाके आप अपने dial चेंज कर सकते हैं और भी बहुत सारे options मिल जाते हैं मैं अभी lowest lightning पर दिखाता हूं आपको हो चुका है हमारा यहां पर आपको shutdown करने का भी एक option मिल जाते in case you want to shut down और music notifications सब के आपके आपको अपने watch पर reflect हो जाएंगे तो जैसा कि हम देख सकते हैं हमने यहां पर gallery से निकाल के एक wallpaper चूस किया था जो हमारे watch पर आ चुका है देख सकते हैं गाइस यह बहुत ही cool है और भी इसमें features हैं आप settings में जाके देख सकते हैं इसके features users go to settings app optimization में जाके भी आप कर सकते हैं यहां पर location permissions and that's all guys और अगर आपको अपनी activities को track करना है तो आप यहां पर login करके track कर सकते हैं फिलार मैं login नहीं कर रहा हूं यहां पर summary तो मैंने आपको दिखाई चुका हूं तो guys अभी हम बात करते हैं कि इस watch को कैसे charge करना है तो इसके साथ आपको एक magnetic charger मिल जाएगा तो पहले तो हम इसे खूल लेते हैं तो यह हमारा कुछ ऐसा देखने को मिल जाता है magnetic charger और इसका जो usb cable है वह आप अपने charging adapter में लगा सकते हैं और यहां पर आपको चार्ट पिन देखने को मिल जाते हैं जो आपके smart watch के पीछे जाके यहां पर automatically attach हो जाएगा क्योंकि यह magnetic charger है और यह जो magnetic charger वाले जो smart watches होते हैं वह बहुत ही delicate होते हैं आपको इसने बहुत ही अच्छे से संभालना पड़ते हैं परना अगर इनका पिन टूट गया तो आपको वापस इसे replace करना पड़ेगा तो that's it guys if you like my video then please like share and subscribe guys इतना तो आप करी सकते हैं हम आपके लिए बहुत कुछ कर रहे हैं तो please guys like करके subscribe कीजेगा और please notification bell को भी on कीजेगा तो तब तक के लिए चलते हैं बाइ